नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि पैसिमोल टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, पैसिमोल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और पैसिमोल टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी दिस्कस करेंगे की Pesimol Tablate को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में Pesimol Tablate को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। Pesimol Tablate का उपयोग दर्द और बुखार को कम करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा पैसिमोल टैबलेट का उपयोग सिरदर्ध होने पर, मास पेशियों में दर्ध होने पर, जोडों में दर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध, माईग्रेन के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडिशन्स में भी पैसिमोल टैब और 1000 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक करना नख भूलें। अब हम डिसकस करेंगे की पैसिमोल टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। पैसिमोल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। बारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर पैसिमोल 500 mg टैबलेट या पैसिमोल 650 mg टैबलेट को दिन में दो से लेकर तीन बार ले लेने की सलाह देते हैं. लेकिन पैसिमोल टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको पैसिमोल टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और की सलाह के बिना पैसिमोल टैबलेट को नहीं लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की पैसिमोल टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं? वैसे पैसिमोल टैबलेट दर्द और बुखार की एक बहुत ही सुरक्षित दवा है. और ज्यादा तर व्यक्तिय पैसिमोल टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन ज्यादा खुराक में पैसिमोल टैबलेट को लेने से लिवर डैमेज हो सकता है। इसलिए आपको पैसिमोल टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई देई खुराक में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि पैसिमोल टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में पैसिमोल टेबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। अगर किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई बीमारी है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। अगर्प में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है। पैसिमोल टेबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को पैसिमोल टेबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को पैसिमोल टेबलेट को नहीं लेना चाहिए। आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका पैसिमोल टेबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।